Hello dear friends, welcome to Exam Guru ji. So आज हम हरियाणा जेई का शिफ्ट का थर्ड पार्ट आपके लिए लेके आए हैं। इससे पहले हम बहुत सारे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के क्वेश्चन पेपर आपके लिए डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर सॉरी प्लेलिस्ट हमने बना के रखी, वहाँ पर जा सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है उसको ज्वाइन कर लीजिए। आप हमारे चैनल को यूट्यूब पर खोलिए और जो अबाउट सेक्शन होता है वहाँ पर आपको हमारा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपने नहीं किया है तो। वहाँ पर मैं आपको पीडीएफ दे दूँगा हर एक वीडियो की। जैसे कि आज वीडियो जो अपलोड हो चुकी है तो उसके दो तीन दिन के बाद आपको पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। तो देखिए जो क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन जो है, how many method use to the length of transition curve. Transition curve जो होता है उसकी जो लेंथ होती है वो बोला कि how many method से आप यूज कर सकते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जब भी लेंथ की बात आती है हाईवे ट्रांजिशन कर्व के लिए, सो वो होती है मैक्सिमम ऑफ थ्री वैल्यू। तीन मेथड होती है उनका मैक्सिमम होती है। यहाँ पे यहाँ पे हमारा जो आंसर रहेगा वो थ्री इस क्वेश्चन में आंसर रहेगा। तीन मेथड, तीन मेथड जो कौन कौन से होते हैं ये, rate of change of centrifugal acceleration, rate of change of super elevation और एक होता है तीसरे नंबर पर based on IRC formula. IRC formula जो होता है वो प्लेन के लिए अलग होता है एंड हिली के लिए अलग होता है। तो ये तीन मेथड होते हैं लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व जो होती है आप फाइंड आउट कर सकते हैं। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन ये पूछा गया है। यहाँ पर तो कितने मेथड होते हैं ये क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन कई बार ये होता है कि भाई length of transition curve is depends upon, तो डिपेंड्स अपॉन इन तीनों मेथड पर डिपेंड्स करती है जो मैंने आपको बताया कि rate of change of centrifugal acceleration, rate of change of super elevation या फिर आईआरसी फॉर्मूला। ये तीन फॉर्मूले पर जो लेंथ होती है ट्रांजिशन कर्व की वो बेस्ड होती है या फिर डिपेंड्स करती है। तो ये चीज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो for the residential building the minimum value for width of step and width of landing is. Residential building के लिए जो मिनिमम वैल्यू होती है विड्थ ऑफ स्टेप की एंड जो लेंथ विड्थ होती है लैंडिंग की वो कितनी होती है, दोनों के लिए विड्थ पूछा गया है, तो वो ऑप्शन फोर हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगले देखिए तो value of angle are dash on one side and dash on other side for oblique view के लिए। ऑब्लिक व्यू के लिए हमारा आंसर ये आंसर होगा, ऑप्शन फोर इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन देखिए, हरि अगर आप Haryana staff selection commission JE की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक टॉपिक जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मैंने जितने भी आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाए हैं हरियाणा जेई के लिए, वहाँ पर मैंने सेल्फ कंपैक्टेड कंक्रीट से जो है बहुत सारे क्वेश्चन देखे हैं। हर एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में सेल्फ कंपैक्टेड कंक्रीट जो है वहाँ से क्वेश्चन जो है एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते ही जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए, for self compacted concrete water powder ratio by volume should be, भाई एक होता है वाटर सीमेंट रेशियो, एक होता है वाटर पाउडर रेशियो जो कि होता है सेल्फ कंपैक्टेड कंक्रीट के लिए कितना होता है, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगर हम वाटर सीमेंट रेशियो की बात करेंगे सेल्फ कंपैक्टेड कंक्रीट के लिए तो वो should be less than 0.4 होता है, should be less than 0.4 होता है। लेकिन अगर आप वाटर पाउडर की बात करेंगे तो वाटर पाउडर जो होता है वो होता है 0.80 से लेकर एक पॉइंट एक दस होता है। यहाँ पर थोड़ा सा एक लिखा है तो एक पॉइंट एक जीरो होता है। ये होता है जो वाटर पाउडर होता है बाय वॉल्यूम 0.8 से लेकर 1.10 होता है। यहाँ पर एक है लेकिन कोई बात नहीं, नियर बाय ऑप्शन तो हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर हम कुछ और भी पॉइंट्स की बात करें, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, तो थोड़े बहुत पॉइंट मैं आपको यहाँ पे बता ही देता हूँ कि भाई क्या-क्या और क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं। जो कॉमन पोर्टलैंड सीमेंट जो यूज किया जाता है एस सी सी में, यानी कि सेल्फ कंपैक्टेड कंक्रीट में, वो 43 एंड 53 ग्रेड होते हैं। 43 एंड 53 ग्रेड जो होते हैं वो यूज किए जाते हैं। अगर हम यहाँ पे साइज़ की बात करें कोर्स एग्रीगेट की, तो वो 20 एम एम का साइज़ यूज किया जाता है। 20 एम एम का साइज़ होता है एग्रीगेट का, कोर्स एग्रीगेट का, वो यूज किया जाता है। लेकिन एक ऐसा भी केस आता है कि भाई जहाँ पर हमारी जो रेनफोर्समेंट होती है वो कंजस्टेड होती है, तो उसमें क्या होता है कि जो एग्रीगेट का साइज़ होता है उसकी रेंज 10 से 12 होती है, 10 से 12 होती है। वैसे लिमिटेड तो 20 एम एम है, लेकिन यहाँ पे कंजस्टेड की बात हो रही है, तो ये पॉइंट भी आपको पता होना बहुत ही ज़रूरी है। एंड यहाँ पे वेल ग्रेडेड राउंडेड और क्यूबिकल एग्रीगेट जो होते हैं वो यूज किए जाते हैं बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए। एयर एंट्रेनिंग एजेंट भी आप यूज कर सकते हैं, रिटार्डर जो होते हैं वो भी आप यूज कर सकते हैं। लेकिन एग्जाम में एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई कि भाई फ्री वाटर जो होता है वो कितना होता है कंक्रीट के लिए। फ्री वाटर जो होता है वो 200 लीटर पर क्यूबिक मीटर होता है, पर क्यूबिक मीटर।
कंक्रीट के लिए। फ्री वाटर जो होता है वो should be less than 200 litre per cubic metre of concrete. ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, the volume of aggregate in self compacted concrete, तो वो 50 से 60% वॉल्यूम होती है। 50 से 60% आपको सेल्फ कंपैक्टेड। लेकिन जो हमारे पास दूसरा होता है एग्रीगेट, वो तो हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि भाई कितनी ऑक्यूपाई करता है, 70 से 80% जो होता है वो, अ, एग्रीगेट जो होता है, अ, वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है कंक्रीट की, वो अलग है। लेकिन ये एसएससी के लिए है भाई, एससीसी, एसएससी तो स्टेट बोर्ड है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, the reaction of cement with water liberate a heat, this process is known as. Reaction of cement with water, तो जब भी आप, अ, सीमेंट में पानी डालते हैं तो हीट ऑफ हाइड्रेशन आपको देखने को मिलती है। हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज़्यादा किसकी होती है? अ, ट्री कैल्शियम एल्यूमिनेट की 865। सबसे कम किसकी होती है? अ, डाई कैल्शियम सिलिकेट। ये अल्टीमेट स्ट्रेंथ देता है आपको 265 जूल पर ग्राम, इसकी सबसे कम होती है। ज़्यादा और कम आपको पता होना चाहिए भाई, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अगला देखिए यहाँ पे, which of the following is not a type of excavating equipment, not a type of excavating equipment. पिछले ये भाई इक्विपमेंट से भी बहुत सारे क्वेश्चन जो है पूछे जा रहे हैं, क्योंकि हमने, अ, दो तीन, अ, क्वेश्चन, अ, जो है प्रीवियस ईयर के वहाँ पे ही देखे हैं कि भाई इक्विपमेंट से क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। सो, आपको पता है कि नोट, नोट जो है वो क्रेन, क्रेन जो होती है वो किसके काम में आती है? वो लिफ्ट करने के काम में आती है, लिफ्टिंग के लिए। सो, ऐसे बुलडोजर जो होता है, एस्कावेटर है, ड्रैग लाइन भी है, पावर शोवल भी है। अगर सिंपल शोवल होता है तो आपको पता है कि शोवल क्या होता है। शोवल तो अगर, अगर आप हाथों से एस्कावेशन कर रहे हैं तो उसके काम में आता है। स्प्रेड आउट जो हमारी सॉइल होती है उसको स्प्रेड आउट करने के लिए शोवल आप यूज कर सकते हैं, लेकिन पावर शोवल एक, अ, इक्विपमेंट होता है। अगला देखिए, the plate load test is perform to determine. Plate load test जो होता है वो क्या डिटरमाइन करता है? प्लेट लोड टेस्ट एक फील्ड टेस्ट होता है जो कि हमें डिटरमाइन करके देता है ultimate bearing capacity of soil and जो सेटलमेंट होती है उसको। बियरिंग कैपेसिटी एंड सेटलमेंट दोनों को डिटरमाइन करके देता है। तो यहाँ पे हमारा safe bearing capacity of soil इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
प्लेट लोड जो है यहाँ से मैंने देखा है एक दो क्वेश्चन और भी पूछे गए हैं। सो प्लेट लोड टेस्ट जो होता है इसमें ये सर्कुलर भी हो सकती है, स्क्वायर की भी हो सकती है, माइल्ड स्टील की बनी हुई होती है एंड 25 एम एम इसकी थिकनेस होती है। साइज़ की बात करेंगे तो 300 से लेकर 750 एम एम इसका साइज़ होता है। ये भी इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, expected time T E is obtain by. Expected time जो होता है इसको टी ई से आप डिनोट करते हैं, बाय ऑब्टेन बाय, किसके द्वारा आप इस, इसको ऑब्टेन कर सकते हैं। ये टाइम जो होता है ये आप सिर्फ पर, पर्ट में ही यूज कर सकते हैं। जो पर्ट होता है ये तीन जो टाइम होते हैं उसको यूज करके किसी भी एक्टिविटी को कंप्लीट कर सकता है। लेकिन जो सीपीएम होता है उसमें सिर्फ सिंगल टाइम से ही आप कंप्लीट कर सकते हैं किसी एक्टिविटी को। सो ये इम्पोर्टेंट चीज़ है कि पर्ट एंड सीपीएम में आप इस टाइम को किस में यूज करते हैं। तो टी ई जो होता है वो ऑप्शन वन इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। टी टी ओ क्या होता है, T O optimist time, T M most likely time, T P जो होता है वो होता है पेसिमिस्ट टाइम। सो ये ऑप्शन वन इस क्वेश्चन में हमारा आंसर हो जाएगा। भाई PERT and C P M से भी बहुत सारे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, सो आपको ये सारे पॉइंट्स जो हैं पता होने ज़रूरी हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, dash is applied where the nature of activity such that their completion time can not be known. So वो बर्ड में होता है ऐसा, पी ई आर टी में होता है। नेक्स्ट में कुछ देखिए, the act which specially include construction activity within its jurisdiction is, तो वो होता है पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट 1936। अगला देखिए, dash are use to mark the end of the each chain during the chainaging process. Dash are use to mark the end of each chain during the chainaging process. भाई ऐसा कौन सा है जिसको मार्क के लिए आप यूज करते हैं? तो मार्क के लिए जो आप यूज करते हैं, वैसे ऑप्शन तो नीचे दिए गए लेकिन चलो मैं ऑप्शन भी विजिबल रखता हूँ। ये देखिए, सो वो होता है एरो, एरो या फिर चेन पिन, एक ही बात है, एरो या फिर चेन पिन एक ही बात है भाई।
एरो या फिर chain pin is also known as marking और चेनिंजिंग पिन। ये पॉइंट भी आप याद रखिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। अब इनका काम क्या होता है कि are use to mark the end of the chain during the process of chain mark करने के लिए आप एरो को यूज करते हैं एंड चेन पिन जो होती है उसको यूज करते हैं। And they are made up of good quality harden and tempered steel wire of four M M in diameter. Steel wire का बना हुआ होता है ये एरो या फिर चेन पिन जो होती है, जिसका डायमीटर जो होता है वो चार एम एम का होता है। भाई बाकी सभी के बारे में भी बताऊंगा, पहले इसके बारे में देख लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड जो एरो होता है वो 400 एम एम लंबा होता है, 400 एम एम ये लंबा होता है। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं पैग के बारे में, क्योंकि पैग से भी हमारा क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। पैग जो होता है, जैसे कि हमारे पास एक पेंसिल होती है ना, पेंसिल को आप जब शॉर्पनर से काटते हैं तो उसकी शेप कैसी बन जाती है, वैसा ही हमारे पास ये पैग होता है। ये पॉइंट भी इम्पोर्टेंट है। पैग जो होता है एक परमानेंट होता है। फील्ड में आपको ये अगर आपको परमानेंट रखना है तो उस काम में आप पैग का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एरो जो होता है ये टेम्परेरी बेस पर आप इसको यूज कर सकते हैं। ये पॉइंट भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप देख लीजिएगा भाई। एंड अगर आप पैग के साइज़ की बात करेंगे तो पैग का जो साइज़ होता है वो 40 से लेकर 60 सेंटीमीटर तक होता है। सो पैग वर्टिकली, ये तो कॉमन चीज़ है कि भाई वर्टिकली ही होता है पैग। आप अगर ज़मीन में इसको गाड़ेंगे तो वो आपको वर्टिकल ही दिखाई देगा, ये तो कोई भी इसको सॉल्व कर सकता है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं कि रेंजिंग रोड, ये भी इंपॉर्टेंट है भाई। रेंजिंग रोड जो होती है ये तो पता है कि कैसी कैसी होती है, काली और सफ़ेद होती है। रेंजिंग रोड, रेंजिंग रोड एक स्ट्रेट राउंड होती है, तीन से चार centimetre thick and about two metre long. तीन से चार सेंटीमीटर थिक होती है, दो मीटर ये लंबी होती है। लकड़ी की भी हो सकती है, मेटल की भी हो सकती है। सो रेंजिंग रोड जो होती है ये भी आल्सो मार्क द एरिया के लिए यूज होती है। एंड अगर आपको स्ट्रेट लाइन जो होती है उसका सेटअप करना है तो आप इसका यूज कर सकते हैं। ये रेंजिंग रोड जो होती है एटलीस्ट आपको तीन लगती ही लगती है ताकि आप किसी भी स्ट्रेट लाइन का सेटअप कर सके। तो ये आप बहुत दूर से भी देख देख सकते हैं, विजिबल होती है। इसके ऊपर आप फ्लैग भी लगा सकते हैं कि भाई आपको बहुत दूर लगानी है तो फ्लैग लगाएंगे तो आपको बहुत दूर से भी देखने को मिल सकती है। टेप तो आपको पता है कि भाई ये लीनियर मेजरमेंट जो होती है वो करती है, टेप के द्वारा लीनियर मेजरमेंट आप ले सकते हैं।
बाकी अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। If the effective length of the column exceed three times the least lateral dimension is called, उसको कंप्रेशन मेंबर बोलते हैं भाई। नेक्स्ट देखिए, bit which criteria are consider in limit state method में। लिमिट स्टेट मेथड जो होता है उसमें दो ही क्राइटेरिया फॉलो होते हैं, एक होता है लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी, एक होता है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स। सो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। लिमिट स्टेट मेथड से एक और क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि भाई spacing of main reinforcement control primarily किसको कंट्रोल करती है, जो स्पेसिंग होती है मेन रेनफोर्समेंट की सबसे पहले तो वो क्रैकिंग जो होती है उसको कंट्रोल करती है, क्रैकिंग को। अगला देखिए, if the ratio of longer span to shorter span of slab is greater than और equal to two then the slab is, अगर ग्रेटर देन टू है तो हमारा वन वे स्लैब होता है, लेस देन टू होता है तो हमारा टू वे स्लैब होता है। क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्या बोल रहा था, minimum width of lacing bar as per हमारे I S code. Minimum width जो होती है लेसिंग बार की वो तीन गुना होती है उसके नॉमिनल डायमीटर के, three times of nominal diameter. जैसे कि ट्वेंटी हमारे पास डायमीटर है तो सिक्सटी हमारे पास विड्थ हो जाएगी लेसिंग बार की, तो तीन गुना ही होती है ये। कई बार मैं आपको इसको बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the effective slender ratio for laced column shall be taken as dash times the actual maximum slender ratio. तो लेस्ड कॉलम के लिए ये लेते हैं हम वन पॉइंट जीरो फाइव। अगला देखिए, when the both ends of the compression member are hinged the effective length will be, दोनों एंड हिंज्ड है तो इफेक्टिव लेंथ कितनी होगी, वन एल होगी। नेक्स्ट वन देखिए, the slope of the straight line for Newtonian fluid gives, slope of the straight line for Newtonian fluids वो हमें विस्कोसिटी देता है। नेक्स्ट देखिए, the value of hook allowance for twenty M M diameter bar is, the value of hook allowance for twenty M M diameter bar is, क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए? भाई जो हुक की वैल्यू होती है वो होती है सोलह times the diameter of bar, bar सोलह times the diameter of bar. लेकिन यहाँ पर भी बहुत सारे केसेस आते हैं, जैसे कि हमारी एनकरेज वैल्यू जो होती है वो 45 डिग्री पर हमारा बेंड है तो उस केसेस में हमारा चार डाया हमारा हुक की लेंथ होगी, हुक की वैल्यू होगी। ऐसे ही हमारा 90 डिग्री के लिए भी होता है, 90 के लिए तो एट डाया होती है, वन थर्टी फाइव के लिए हमारा बारह डाया होता है एंड वन एटी के लिए हमारा सोलह डायामीटर होती है। सो ये होती है हुक की वैल्यू।
ये वैल्यू जो होती है वो एनकरेज पर डिपेंड्स होती है। तो यहाँ पर सिर्फ हमारे पास ट्वेंटी एम एम डायमीटर दिया गया है। सो अगर आप सोलह को भी मान के चलते हैं कि सोलह इंटू ट्वेंटी, सोलह times the diameter of bar, तो ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा मेरे हिसाब से, तीन सौ बीस आएगा इतना, तो इतनी तो वैल्यू यहाँ पे नहीं दी गई है। हाँ, अगर हम सिंपली चार से फोर्टी फाइव डिग्री का बेंड मा, मा, मानते हैं तो चार इंटू ट्वेंटी ये तो कम आ जाएगी, अस्सी आठ से करेंगे बीस का तो एक सौ साठ, हाँ एक सौ साठ के आसपास वन एटी आ रहा है। तो यही हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। भाई हमारा नाइन्टी डिग्री का बेंड बन रहा है तो उसके लिए जो हुक की वैल्यू होगी वो eight into twenty M M diameter one eighty के आसपास, यानी कि वन सिक्सटी आ रहा है तो one eighty M M is the correct answer हो जाएगा। अगला देखिए, the abbreviation for the term figure is, abbreviation जो होती है फिगर के लिए वो क्या होती है, F I ji. Next one देखिए यहाँ पर, in the open channel the maximum velocity occur at the depth of, maximum velocity जो होती है वो इतनी होती है, ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए, in slope deflection method all the joints of the frame are assumed to be. Slope deflection method जो होता है उसमें जो सारे जॉइंट्स जो होते हैं फ्रेम के उसको हम रिजिड एज्यूम करते हैं कि वो रिजिड है, कठोर है, कठोर मानना पड़ेगा भाई उसको। अगला क्या बोल रहा है, what is the stiffener factor for beam simply supported at both ends. Stiffener factor जो होता है वो ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, for cantilever beam bending moment will be zero at. Cantilever beam के लिए जो बेंडिंग मोमेंट होता है वो फ्री एंड पर जीरो होता है, फिक्स एंड पर मैक्सिमम होता है। नेक्स्ट देखिए, in a long column the length actually involve in bending is term as. Long column जो होता है उसमें जो लेंथ एक्चुअली इन्वॉल्व होती है बेंडिंग के लिए उसको हम इक्विवेलेंट लेंथ बोलते हैं, इक्विवेलेंट लेंथ हम उसको बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, the strength of beam section mainly depends upon, strength जो होती है बीम सेक्शन की वो सेक्शन मॉडुलस पर डिपेंड्स करेगी, सेक्शन मॉडुलस पर। नेक्स्ट वन देखिए, a chain line joining two station is called. Two station को जो ज्वाइन करती है वो टाई होती है, टाई लाइन होती है। चेक लाइन जो होती है ये एक्यूरेंसी को चेक करती है, हमारी चेक लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Check the accuracy of traverse consisting of a frame work of triangle. Check line वो होती है। बेस लाइन जो होती है लॉन्गेस्ट लाइन होती है सर्वे लाइन की, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चेक लाइन को हम प्रूफ लाइन भी बोल सकते हैं क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा गया है। Proof line, check line is also known as proof line.
अगला क्वेश्चन देखिए, which scale is use to measure three dimension on a scale. तीन डायमेंशन को डायगोनल स्केल मेजर करता है, लेकिन जो प्लेन स्केल होता है वो वन डायमेंशन को ही मेजर कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of measure on paper, measurement on paper to the measurement on ground, distance on map and distance on ground, ये क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर। तो उसको हम क्या बोलते हैं, आर एफ बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not a type of tape. तो टॉप टेप यहाँ पे कौन सी नहीं है भाई? लिनसीड टेप होती है, मेटलिक टेप होती है, क्लोथ टेप होती है, लेकिन ये टेप नहीं होती। ऑप्शन फोर हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the length of one link in twenty metre metric chain, length of one link, one link की कितनी लेंथ होती है भाई? ट्वेंटी सेंटीमीटर की होती है। जो मैट्रिक चेन होती है, चाहे वो ट्वेंटी मीटर की हो या थर्टी मीटर की हो, तो उसका जो एक लिंक होता है उसकी लेंथ ट्वेंटी सेंटीमीटर ही होती है। Twenty centimetre is the correct answer हो जाएगा। तो कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि भाई ये ट्वेंटी सेंटीमीटर कैसे आया। जैसे कि ट्वेंटी मीटर की चेन है तो ट्वेंटी मीटर है तो इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दीजिए, हमारे पास दो हज़ार आ जाएगा। एक जो हमारे पास ट्वेंटी मीटर होता है, इसमें जो नंबर ऑफ़ लिंक्स होते हैं वो कितने होते हैं, हंड्रेड होते हैं। दो जीरो से दो जीरो कट गया, हमारे पास ट्वेंटी बच गया। ऐसे ही अगर हम थर्टी मीटर के लिए करेंगे तो थर्टी इंटू हंड्रेड हमारे पास तीन हज़ार आ जाएगा। तीन हज़ार डेढ़ सौ लिंक होते हैं हमारे पास, एक जीरो से एक, ये हमारे पास ट्वेंटी आ जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, तो हमारे पास ट्वेंटी इसमें भी लिंक आ ही जाते हैं। अगला देखिए, mass curve for typical stream is shown for. Mass curve जो होता है वो छः साल के पीरियड के लिए शो किया जाता है। अगला देखिए, which of the following is not a part of diversion head work. Diversion head work का डैम जो होता है वो पार्ट नहीं होता है, बाकी सारे होते हैं। नेक्स्ट वन देखिए, the structure created across the river, तो वो वियर ही होता है, बाँध होता है भाई। अगला देखिए, what is the total storage capacity of small dam. Small dam जो होता है उसकी स्टोरेज कैपेसिटी जो होती है वो कितनी होती है भाई? स्मॉल डैम जो होता है वो बिटवीन होती है इतनी। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अगला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पर, from the following which is not present in the hard water. Hard water में कौन सा प्रेजेंट नहीं होता है भाई, ये हमें बताना है।
Hard water जो ये नाम दिया गया है ये होता है because of salt of calcium and magnesium present, उसकी वजह से ये हार्ड वाटर होता है। Hard water is known as hard water because of presence of salt of calcium and magnesium, इसलिए ये हार्ड वाटर होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हार्ड वाटर से क्या होता है कि भाई पानी का बेसिस ज़्यादा होता है, आप जब हाथों में साबुन लगाते हैं तो वो भी जाती नहीं है जल्दी जल्दी से। तो ये होती है हार्ड वाटर की प्रॉब्लम। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा, कौन प्रेजेंट नहीं होता है, कैल्शियम मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है, बाइकार्बोनेट होता है, लेकिन सल्फेट जो होता है वो नहीं होता है इसमें प्रेजेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, the clean out lateral sewer in manhole is situated at. Clean out lateral sewer जो होता है मैन होल में वो सिचुएटेड होता है अपर एंड पर, अपर एंड पर वो सिचुएटेड होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, the distance of inlet of the side of the road, distance of inlet on the side of road is. ये स्ट्रीट इनलेट जो होता है ये आपको रोड के साइड में अलोंग में ही देखने को मिलता है, ताकि वे रेन का जो पानी होता है उसको कलेक्ट करके वो सीवर के अंदर डाल सके। यही इसका काम होता है स्ट्रीट इनलेट जो होता है। सो, यहाँ पर जो हमारा आंसर रहेगा 30 से 60 मीटर इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये स्ट्रीट इन इनलेट जो होता है ये लोएस्ट पॉइंट जो होता है वहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है at the interval of 50 metre, 50 metre के इंटरवल पर ये प्रोवाइड किया जाता है। यानी कि 30 और 60 एक ही बात है। इस क्वेश्चन में हमारा आंसर यही होगा। ये क्वेश्चन जो है 30 और 60 वाला कई बोर्ड में पूछा गया है, ये जैसे कि यहाँ पे हरियाणा में पूछा गया है, ऐसे एस एस सी जे में भी पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर हम मैन होल की बात करेंगे तो वो भी 50 से 100 मीटर के इंटरवल पर ही प्रोवाइड किया जाता है रोड पर, 50 से लेकर 100 मीटर के इंटरवल पर। अगला देखिए यहाँ पर, which combination of points and crossing are not suitable in railway. तो यहाँ पर कौन सा कॉम्बिनेशन है पॉइंट एंड क्रॉसिंग का जो कि सूटेबल नहीं होती है रेलवे के लिए, वो होती है section point, section point. Next देखिए, the weight of concrete sleeper base bomb, concrete का जो स्लीपर होता है उसका वेट 50 से 300 केजी का होता है।
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, an owner can borrow money against the security of his property is known as. An owner जो होता है वो कुछ पैसे उधार लेता है अपनी प्रॉपर्टी गिरवी रखे, उसको हम मोर्टेज बोलते हैं। मोर्टेज, ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये मोर्टेज जो होता है एक अमाउंट लिया जाता है ताकि आप अपना घर जो है उसको बना सके, एंड घर बनाते बनाते आप कुछ ना कुछ जो है वो दे रहे हैं ब्याज के रूप में। जब आपका घर कंप्लीट हो जाता है कंस्ट्रक्शन, तो आपको पूरा ही देना पड़ता है, तो उसको हम मोर्टेज बोलते हैं। मोर्टेज जो होता है ये होता है हमारी प्रॉपर्टी के वैल्यू का एक बटे दो से लेकर दो बटे तीन होता है। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई मोर्टेज की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, एक बटे दो से लेकर दो बटे तीन ऑफ द वैल्यूएशन या फिर कैपिटलाइज वैल्यू जो होती है उसका। तो ये भी देख लीजिए भाई, ये भी एग्जाम में कई बार क्वेश्चन जो है पूछा गया है। अगला देखिए, the crushing strength is the ratio of maximum load at failure to the, so वो होती है average area of the wet surface, average area of wet surface. Next देखिए, a good brick earth should contain dash of alumina. Alumina जो होता है वो कॉमन चीज़ है, बीस से तीस परसेंट होता है। ये हमें क्या देता है, प्लास्टिसिटी देता है, ताकि आप अपनी ब्रिक्स को सूटेबल शेप में मोड़ सकें। अगला देखिए, which method is used to determine water content and specific gravity of soil. Pycnometer होता है, पाइक्नोमीटर होता है। नेक्स्ट देखिए, the ratio of volume of void to the volume of solid, solid is known as, उसको हम वॉइड रेशियो बोलते हैं। टोटल वॉल्यूम होता है हमारे पास, तब पोरोसिटी होता। अगला क्वेश्चन देखिए, the maximum distance between, sorry maximum distance below the surface of soil from which particular drives water. भाई हमारे पास मान के चलो कि ये हमारे धरती का सरफेस है, यहाँ पे यही पूछ रहा है सरफेस ऑफ सॉइल, ये धरती का सरफेस है जिसके ऊपर हम चलते हैं भाई। तो ये हम हमने एक पेड़ बना दिया है, पेड़ है, पेड़ के नीचे धरती के नीचे इसकी जो ये रूट्स होती हैं, रूट्स जो होती है भाई जो कि पानी जो है ड्राइव्स करती हैं। तो ये पूछा गया है, ये डेफिनेशन बना के पूछा गया है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम रूट जोन डेप्थ बोलते हैं।
रूट जोन डेप्थ जो होती है ये होती है the maximum depth in soil strata in which the crops spread its root system and drives water from the soil is name called root zone depth. ये इस क्वेश्चन में पूछा गया था, बाकी कोई नहीं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, the discharging capacity of branch canal is more than. वैसे जो कैनाल होती है वो तरह की होती है, मेन कैनाल होती है, ब्रांच कैनाल होती है, major distributary canal, minor distributary field canal. लेकिन जो क्वेश्चन बनता है आपका वो बनता है ब्रांच कैनाल से, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी कैनाल से, मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी कैनाल से। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो बनता है वो डिस्चार्ज को लेकर बनता है। अगर हम माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी की बात करें तो उसका जो डिस्चार्ज होता है वो 0.25 मीटर क्यूब पर सेकंड का होता है। एंड जो मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी कैनाल होती है उसका 0.25 से लेकर होता है 5 मीटर क्यूब पर सेकंड होता है। लेकिन ये ब्रांच कैनाल जो होती है इसका 5 मीटर क्यूब पर सेकंड से ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर 5.5 हमारे पास मीटर क्यूब पर सेकंड दिया है, तो मेन कैनाल के लिए हमारा यही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, in rails the force produce on curved path is. Rails में जो फोर्स प्रोड्यूस होती है कर्व पाथ पर वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ही होती है। नेक्स्ट देखिए, the spacing of sleeper in indicated by formula. Spacing जो होती है स्लीपर जो होती है, स्लीपर डेंसिटी जो होती है वो एन प्लस एक्स ही होती है। सो 1 हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट हरियाणा जेई का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का शिफ्ट का थर्ड पार्ट। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।